तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 64 में हमसे क्या पूछा गया है। A body of mass 2 kilogram is thrown vertically upwards with an initial velocity of 20 metre per second, what will be its potential energy at the end of 2 second. तो यहाँ पे क्या है, एक बॉडी है जिसको हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, और बॉडी का मास हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 2 किलोग्राम, और जो इसकी यहाँ पे इनिशियल स्पीड है वो हमें यहाँ पे कितनी गिवन है, 20 मीटर पर सेकेंड। तो हम क्या करें, इस बॉडी को ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं और जो हम यहाँ पे ग्रेविटी लेंगे वो हम यहाँ पे क्या लेके चलेंगे, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो हमें बताना है कि 2 सेकंड बाद इसमें जो यहाँ पे potential energy होगी वो यहाँ पे कितनी होगी। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। हमें यहाँ पे क्या गिवन है, मास गिवन है जो कि यहाँ पे कितना है, 2 किलोग्राम। उसके बाद हमें यहाँ पे इसकी इनिशियल वेलोसिटी गिवन है जो कि यहाँ पे कितनी है, 20 मीटर पर सेकेंड, और हमें यहाँ पे टाइम गिवन है 2 सेकेंड का। हमें यहाँ पे निकालना क्या है, सबसे पहले हमें हाइट निकालनी पड़ेगी, क्योंकि potential energy का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, mass multiply gravity multiply height. तो मास हमें गिवन है, ग्रेविटी गिवन है, बट हमें यहाँ पे हाइट नहीं पता। तो हाइट के लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज़ करूँगा। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ using second equation of motion. तो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन हमारे यहाँ पे क्या होती है, S equal to U T plus half G T square होता है। हम यहाँ पे क्या लेते हैं, एक्सेलेरेशन की जगह ग्रेविटी लेते हैं। अब आपको यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखनी पड़ेगी, हम यहाँ पे बॉडी को क्या कर रहे हैं, नीचे से ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, तो यहाँ पे काम क्या हो रहा है, अगेंस्ट द ग्रेविटी हो रहा है। तो ग्रेविटी की जो यहाँ पे वैल्यू होगी वो हमारे यहाँ पे क्या होगी, नेगेटिव का 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होगी। अगर यहाँ पे बॉडी ऊपर से नीचे की तरफ गिरेगी तो हम यहाँ पे पॉजिटिव लेंगे, बट अगर यहाँ पे नीचे से ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं तो यहाँ पे नेगेटिव लेंगे। तो इसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, यू टी माइनस का हाफ जी टी स्क्वायर हो जाएगा। तो एस मतलब यहाँ पे किसके बराबर होगा, हाइट के बराबर ही होगा। एंड इनिशियल स्पीड हमें यहाँ पे कितनी गिवन थी, 20 मीटर पर सेकेंड, और टाइम हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 2 सेकेंड का, माइनस हाफ ग्रेविटी हम यहाँ पे 10 लेंगे और टाइम हमें यहाँ पे 2 सेकेंड का गिवन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 2 2 जा 4, क्योंकि यहाँ पे टी का स्क्वायर करना है तो यहाँ पे हो जाएगा 4। तो यहाँ पे डिवाइड करें तो यहाँ पे 2 आ जाएगा एंड ये हमारे यहाँ पे आ जाएगा 40 माइनस का 20। तो यहाँ पे जो हमारी हाइट निकल के आ जाएगी वो हमारी निकल के आ जाएगी 20 मीटर। तो ये जो एस है वो हमारे यहाँ पे किसके बराबर है, ये हमारा एक तरह से हाइट ही है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इसमें वैल्यू पुट कर देनी है। मास हमें कितना गिवन है, 2 किलोग्राम, ग्रेविटी यहाँ पे कितनी गिवन है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और हाइट अभी हमने यहाँ पे कितनी निकाली है, 20 मीटर। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 2 kilogram 10 metre per second square, और ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 20 मीटर। तो टोटल मिला के ये हमारा हो जाएगा टेन टू जा ट्वेंटी एंड ये हमारा आ जाएगा 400 जूल्स आ जाएगा, क्योंकि potential energy की जो हमारी यहाँ पे यूनिट होती है वो यहाँ पे किस में होती है, जूल्स में होती है। तो हमारा फाइनल आंसर क्या आएगा, 400 जूल्स आएगा। होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।